सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम्। मित्रों, अष्टाध्यायीभाष्य-प्रथमावृत्तिः चतुर्थः अध्यायः पं-, प्रथमः पादः, कक्षा संख्या नवमी, नौ को आज पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए पुस्तक को ओपन कर लीजिएगा। गत कक्षा में मैंने आपको यहाँ तक पढ़ा दिया था, न्यश न्यश्च, ये सोलहवां सूत्र आपको पढ़ा दिया था। ठीक है, अब इसके आगे का हमारा सूत्र है सूत्र संख्या सत्रह, प्राचाम हस तद्धितः, पदच्छेदः। प्राचाम षष्ठी विभक्ति बहुवचनांतम, स्फः प्रथमा विभक्ति एकवचनांतम, तद्धितः प्रथमा विभक्ति एकवचनांतम। समास इसमें कोई नहीं है। अनुवृत्ति अतः यञः अनुपसर्जनात् स्त्रियां प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इन पदों की अनुवृत्ति आ रही है। ठीक है, अर्थः गुरुजी कहते हैं आगे, अनुपसर्जनेभ्यो यञन्तेभ्यो प्रातिपदिक यञन्तेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः प्राच्याम आचार्याणां मतेन स्त्रियां फः प्रत्ययो भवति स च तद्धित संज्ञको भवति। ठीक है, ध्यान देंगे। कहते हैं कि अनुपसर्जन माने प्रधान अर्थ अभिधाई, प्रधान अर्थ को कहने वाला जो शब्द कौन सा, यही प्रत्ययांत माने यही प्रत्यय जिस अर्थ में आया है उसी अर्थ को कहने वाला शब्द, ध्यान रखेंगे। माने यही, यही प्रत्यय जिस अर्थ में आया है और यदि उसी अर्थ को वो शब्द कह रहा है यही प्रत्ययांत, तो वो प्रधान है, और अन्य अर्थ में चला गया तो अप्रधान हो गया। तो उसी अर्थ को कहने वाला, जैसे यही प्रातिपदिक, प्रातिपदिकों से प्राचाम आचार्याणाम यानी प्राचीन आचार्यों के मत में, मत इस मतेन मत में स्त्रियाम स्त्रीलिंग में अह प्रत्ययो भवति।
क्या स्फ प्रत्यय होता है? स्फ। और वो स्फ प्रत्यय कह रहे हैं च तद्धित संज्ञको भवति, और उसकी तद्धित संज्ञा भी कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर जो प्रत्यय है, उनकी तद्धित संज्ञा नहीं है। तद्धित संज्ञा कहाँ से है? जहाँ पर तद्धिता सूत्र आगे आएगा। इसी पाद में तद्धिता सूत्र से लेकर के पाँचवें अध्याय के अंत तक जो प्रत्यय है वो तो तद्धित है। और ये तो तद्धिता सूत्र से पहले पहले कहा गया प्रत्यय, इसकी तद्धित संज्ञा प्राप्त नहीं थी। तो इसको तद्धित संज्ञा भी करानी है, ठीक है? तो कह रहे हैं सच मन वस्फ प्रत्यय तद्धित संज्ञक तद्धित भी हो जाता है। दो काम हो रहे एक तो प्राचीन आचार्यों के मत में स्त्रीलिंग में फ प्रत्यय हो रहा है और उसकी तद्धित संज्ञा भी की जा रही है। उदाहरण दे रहे हैं, गार्ग्यायणी, वात्स्यायनी अन्येषां मते प्राचीन से भिन्न जो आचार्य हैं, उनके मत में कहते हैं गार्गी वात्सी, जैसा यश्च पिछले सूत्र में हमने सिद्धि की थी, वही सिद्धि बनेगी अन्यों के मत में। प्राचीन आचार्यों के मत में क्या बनेगी? ये वाली बनेगी। ये गार्ग्यायणी, वात्स्यायनी। सिद्धि में कुछ भी विशेष नहीं है, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं, ठीक है? देखिएगा। तद्धित संज्ञा करने का प्रयोजन क्या है, ये भी तो आपको समझना है। क्या शब्द था आपका? हमने गार्ग्य माने गर्गा दिव्यो यहीं से यहीं प्रत्यांत हमने पिछले कक्षा में देख लिया था। क्या बना लिया था? गा, गर्गस्य गोत्रापत्यम स्त्री, तो गार्ग्य ऐसा बन गया, ये गोत्र प्रत्यांत हो गया। अब प्राचीन आचार्यों के मत में, प्राचार्य माने प्राच्याचार्यों के मत में क्या है, इसमें स्त्रीलिंग कहना है तो क्या आ जाएगा? ये आएगा। ऊपर वाले सूत्र से यश से गी प्रा गी प्राप्त था, उसको रोक दिया। गीप नहीं हुआ, क्या होगा? प्रत्यय हो जाएगा, ठीक है। शकार की संज्ञा हो जाती है, ठीक है। और।
ये जो शकार की संज्ञा है उसके लिए सूत्र हमने पढ़ लिया है शह प्रत्ययस्य। प्रथम अध्याय के तृतीय पाद का आपका सूत्र है, छठवां सूत्र है। क्या है? शाह प्रत्यय से प्रत्यय के आदि मूर्धन्य शकार की इत संज्ञा होती है, ठीक है। अब ये बन गया गार्ग्य और फ। फ को क्या हो जाता है, इसकी, इसके पहले तो इसकी अंग संज्ञा हो जाएगी। अब आई ने फ ढ ख छ घाम प्रत्ययादीनाम, जो कल बत्त मैंने पढ़ाया था, ठीक है। आई ने फ ढ ख छ घाम प्रत्ययादीनाम, सातवें अध्याय के प्रथम पाद का शुरू आरंभ आरंभ में सूत्र है, ठीक है। तो इसको क्या हो जाता है, फ को आयन हो जाता है, फ, फ को आयन होता है, क्या होता है, आ य न, और ये आ फ में जो आ है वो अलग रहता है, ठीक है। फ भाग को आयन हो जाता है। तो अब ये फ को आयन हो गया। अब ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर इसके परे रहते यची भम से क्या हो जाएगी, भसंज्ञा हो गई। भस्य यस्येति च, यस्येति च से क्या हो गया, आकार का लोप हो गया। क्या हो गया, आकार का लोप। अब ये जो प्रत्यय, इसकी तद्धित संज्ञा हमने की, क्या की, तद्धित संज्ञा। तद्धित संज्ञा क्यों की, बिना तद्धित के भी कम। तद्धित संज्ञा करने का यहाँ लाभ मिला कि ये तद्धित प्रत्यय हो गया, तद्धित प्रत्ययांत पूरे शब्द की कृत तद्धित समासाश्च से पूरे की प्रातिपदिक संज्ञा हो गई। अब क्या हो गई, प्रत्ययांत सहित की क्या हो गई, अब तद प्रातिपदिक संज्ञा हो गई। अब हमारा ये बन गया गार ग्या, ऐसा बन गया गार ज्ञायन। अब क्या हो गई, फिर तद्धित समासाश तद्धित है तो तद्धित में प्राप्त संज्ञा। अब प्रातिपदिक संज्ञा के अधिकार में अब दोबारा स्त्रीलिंग, हाँ स्त्रीलिंग, तो अब स्त्रीलिंग का फिर प्रत्यय आ गया, ये स्त्रीलिंग में आया, फिर स्त्रीलिंग का एक और प्रत्यय आ गया, क्योंकि प्राप्त है। क्या है, आगे सूत्र हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, सिद्ध गौरादिभ्यश्च, ये सूत्र है। सिद्ध गौरादिभ्यश्च से गीश प्रत्यय होगा, क्योंकि श्फ प्रत्यय शित है, तो इससे क्या हो जाएगा, गार ज्ञा न, और गीश प्रत्यय होगा फिर दोबारा।
यहाँ स्त्रीलिंग को कहने के लिए दो प्रत्यय आ रहे हैं, अर्थ एक ही रहेगा। गीषका गीषका ई बचेगा और यच्ची बम यस्येति च आकार का लोप हो गया, गार ज्ञानी और ये सु आ जाएगा, उसका हल्का लोप हो जाएगा। और ये न को अटक उपवांग नुम व्यवायवेपी से क्या हो जाएगा, अणा हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा आपका? गार्ग्यायणी, ये बन गया। बन गया जी? गार्ग्यायणी, ऐसा बन गया जी। चलिएगा। इसी प्रकार से वत्स शब्द से वत्सस्य गोत्रापत्यम स्त्री वात्स्यायनी। और दूसरों के मत में आपका ये बन जाएगा फिर गार्गी बात से जो बना दिया था हमने कल सिद्धि में तो ये बनता है, ठीक है। अब मैंने आपको ये भी बता दिया तद्धित संज्ञा का प्रयोजन क्या है, प्रातिपदिक संज्ञा करना, ठीक है। शकी संज्ञा भी बता दी, शह प्रत्यय बाकी सरल है, ठीक है, चलिएगा। अब आगे है हमारा सूत्र है, सर्वत्र लोहितादिकतन्तेभ्यः। सर्वत्र अव्यपदम लोहितादिकतन्तेभ्यः पंचमी व्यक्ति बहुवचनान्तं समासः। लोहित आदिर्येषां ते लोहितादयः बहुव्रीहिः। माने लोहित शब्द है आदि में जिन शब्दों के वे शब्द क्या हैं? लोहित आदि। और कतोन्ते येषां ते कतंताः बहुव्रीहि, ये भी बहुव्रीहि है। कत शब्द अंत में है जिनके, वो कतंत शब्द हो गए। लोहितादयश्च ते कतंताश्च लोहितादि कतंताः तेभ्यः लोहितादि कतंतेभ्यः कर्मधारय तत्पुरुषः। अब इसमें कर्मधारय तत्पुरुष समास हो गया। देखिएगा, इसमें क्या है, गणपाठ है, गर्गादि गण है, उसमें लोहित शब्द पड़ा है और कत शब्द पड़ा है। तो लोहित से लेकर के कत सहित शब्दों को हमें यहाँ पर ग्रहण करना है, ग्रहण करना है। तो पहले तुमने कहा लोहित आदि, लोहित आदि में जिनके, तो लोहित आदि में जिनके वो लोहित आदि हो, फिर कत अंत में है जिनके, तो हमने लोहित से लेकर के कत तक के लिए कतंत से, फिर वही लोहित आदि और वही कतंत हैं। वास्तव में कतंत शब्द से भी वही कहा जा रहा है और लोहित से भी कहा जा रहा है, ठीक है। तो तो फिर बाद में समानाधिकरण कर्मधारय तत्पुरुष समास हो गया है, ठीक है। अब देखिएगा, ये तो आपका ये हो। पहले मैं गणपाठ आपको दिखा देता हूँ। गणपाठ है ये, गर्गादि गण में पड़े हुए हैं, ठीक है। गर्गादिभ्यो यही सूत्र पर गर्गादि गण है ये गणपाठ के अंदर। यहाँ पर आप देखेंगे ये शब्द पड़ा हुआ है लोहित, देख रहे हैं आप, लोहित, और ये पड़ा हुआ है काता, ठीक है। कहा लोहित आदि में, इससे आगे भी है और दोनों से सीमा मर्यादा को क्लियर कर रहे हैं, ना इससे ऊपर जाना ना इससे नीचे जाना। लोहित आदि में जिनके लोहित आदि, इनके इनके भी आदि में, ठीक है। तो लोहित आदि में लोहित ले लिया, लोहित आदि में और कत अंत में, तो अब क्या इतने शब्द आएँगे बस, लोहित से लेकर के कत पर्यंत, बाकी ऊपर के हट जाएँगे नीचे के हट जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ लोहित आदि कतंते वैसे ये लिया हुआ है, चलिएगा समझ लीजिएगा आगे। अब इसका अर्थ देख लेते हैं। अर्थ, हाँ, अनुवृत्ति इसमें आती है आपकी स्फस्तद्धितः ययः अतः अनुपसर्जनात् स्त्रियां प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आती है। अर्थ ययन्तेभ्योऽनुपसर्जनेभ्यो लोहितादिभ्यः कतपर्यन्तेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः सर्वत्र सर्वेषां मते स्त्रियां सः प्रत्ययो भवति, स च तद्धित संज्ञको भवति। बस यही है, यही प्रत्यांत गर्गादि गण में पड़ा हुआ है, तो क्या है ये गर्गादिभ्यो यहीं से यहीं होता है, यही प्रत्यांत और लोहित से लेकर के कतपर्यंत शब्द ऐसे प्रातिपदिकों से सर्वत्र माने सभी आचार्यों के मत में, पाणिनि भी आ गए, पाणिनि से पूर्व के भी आ गए, सभी ने बाद के तो नहीं कह सकते, बाद के तो वही मानेंगे पाणिनि का मत है। सभी आचार्यों को मत में क्या होता है, स्त्रीलिंग में सह प्रत्यय होता है और वो तद्धित संज्ञक हो जाता है साथ साथ में। तो इसका उदाहरण बनेंगे लो लौहित्यायनी, ठीक है, और सांसित्यायनी, बाभ्रव्यायणी। इसी प्रकार से और भी लोहितादिगण में शब्द है, उनके सभी के उदाहरण बन जाएँगे, ठीक है। उदाहरण के लिए गुरुजी ने तीन उदाहरण दिखा दिए हैं। अब देखिएगा, यहाँ पर मैं गुरु जी की हिंदी पढ़ के बताता हूँ और आपको अच्छी तरह से स्पष्ट हो जाएगा। अनुपसर्जन ययंत लोहित से लेकर कतपर्यंत प्रातिपदिकों से स्त्रीलिंग विषय में श्फ प्रत्यय होता है। सर्वत्र सब आचार्यों के मत में और वह तद्धित संज्ञक होता है। लोहितादि गण गर्गादि गण के अंतर्गत पड़ा है। ये मैंने आपको दिखा ही दिया। अतः यही प्रत्यय यही प्रत्यय क्या गर्गादिभ्यो यही सूत्र है। से होकर प्रकृत सूत्र से स्फ प्रत्यय हो जाता है स्त्रीलिंग में, ठीक है। यहाँ भी तद्धित संज्ञा करने का पूर्व सूत्रों पूर्व वाले सूत्र में कृत तद्धित समासाश्च प्रातिपदिक संज्ञा फल ही है, ठीक है। अब इसकी सिद्धि दिखा रहे हैं, यहाँ पर सिद्धि देख लीजिएगा शॉर्टकट में। उदाहरण दिया है लौहित्या यानी लो, लोहित की पौत्री लड़की माने पुत्र की पुत्री, शांसित्या यानी संशित की पौत्री, वाभ्रव्यायणी बभ्रू की पौत्री, ठीक है। लौहित्य सांशित्य सांसित्य ययंत प्रातिपदिकों से यहाँ स्फ हुआ, ध्यान रखेंगे। लोहित से यही ला करके जैसे गर्ग से गार्ग बना लिया था वैसे ही यहाँ पर लोहित से लौहित्य बन जाएगा वृद्धि आदि होकर के, ठीक है। ऐसे ही संसित से शान शांसित्य ये बन गया, ठीक है। और बभ्रू से बाभ्रव्य अभी आगे बन जाए वो, तो इसमें लौहित्य और सांसित्य यही प्रत्यांत है, ये गर्गादिभ्यो यहीं से यही प्रत्यांत अपत्य अर्थ में। तो यहाँ पर स्फ प्रत्यय हुआ। आ, अभी बता दूंगा मैं, बभ्रू शब्द से मधु बभ्रोर इत्यादि एक चार एक एक सौ छह तो से यही हुआ है, ये सूत्र भी माने बभ्रू से इस सूत्र से हुआ है, वो गर्गादि गण के अंतर्गत नहीं है। हाँ, गर्गादि के अंतर्गत तो है, परंतु वो मधुबभ्रो इस सूत्र से उसमें यही प्रत्यय होता है, गर्गादिभ्यो यहीं से नहीं होता वास्तव में। और अभी ये दिखाया और गुणा से गुण होकर बभ्रो बना, वांतोई प्रत्यय से वांत आदेश होकर के वाभ्रव्य बना। अब स्फा होकर के आदि दिखा दिया इन्होंने। अब यहाँ पर देख लीजिए कैसे होता है, ये हम देखते हैं, दो देख लेते हैं पहले, ठीक है। बिल्कुल वैसा ही है, कोई विशेष नहीं है इसमें।
ये है आपका लौहित्य बन गया आपका, यही प्रत्यांत, ठीक है। लोहितस्य गोत्रापत्यम स्त्री लौहित्यायिनी। अब यहाँ पर यही इससे क्या हो गया, फ प्रत्यय हो गया स्त्रीलिंग में, फ का फ बचा, फ को क्या हो जाएगा, आयन हो जाएगा, पूर्वत सब कुछ वैसा ही हो जाएगा, आयन, और ये एच हम से लोप हो जाएगा, और कृतद्धित समास से प्राथमिक संज्ञा हो जाएगी, फिर सिद्ध गौरा दिव्यश से गीश हो जाएगा, स्वादि उत्पत्ति करके अलगादि लोप हो जाएगा, तो ये बन जाएगा लौहित्यायनी, इसमें अणत्व आदि नहीं होगा। ऐसे ही शांशित्य, संशित से शांसित्य बन जाए, शांसित्यायनी बन जाए। अब है बभ्रू का, क्या है बभ्रू, ये प्रातिपदिक है बभ्रू, ठीक है। यहाँ पर बभ्रो गोत्रापत्य, मधु बभ्रो इत्यादि से क्या हो जाता है, यही प्रत्यय होता है इसमें, ठीक है। अब इसमें यही हित है तो तद्धित है, तो तद्धितेषु चामादेह, सात दो अंत अंत में तद्धितेषु चामादेह से क्या हो जाएगी, आदि अच को वृद्धि हो गई। और इसकी भसंज्ञा है, भसंज्ञा के अधिकार में और गुण, और गुण उवर्णांत को गुण हो गया तो क्या ना बाभ्रो। अब यहाँ पर बाभ्रो बन गया। अब ये ओ को अब करना है तो वान तो ही प्रत्यय, ये संधि का सूत्र वान तो माने या यकार के परे रहते, यकारादि प्रत्यय जिसके कारण से उसको पूर्व को ओ हुआ है, तो ऐसे यकारादि प्रत्यय के परे रहते, ये उसका अर्थ वहीं देख लीजिएगा। तो इसको अब आदेश हो जाएगा, अब आदेश होगा तो बा भ्र व ऐसा बन जाएगा, बा भ्र व ऐसा, तो बा भ्रव्य बन गया ये, फिर इस पर प्रत्यय हो गया तो बा भ्रा यणी, इसमें अटकुपांग नुम विवाह लग जाएगा, बस इतना ही है, ठीक है। चलिएगा नोटबुक पर शॉर्टकट में कर लीजिएगा या मानसिक अपना चिंतन करके एक बार दोहरा लीजिएगा, ठीक है। ये सूत्र आपको दिखा देते हैं, मधु बभ्रोर ब्राह्मण कौशिकयो हो, मधु बभ्रु इत्येताभ्याम शब्दाभ्याम यथासंख्यम ब्राह्मणे कौशिके च गोत्रे वाच्ये यही प्रत्ययो भवति, ठीक है। माने मधु से ब्राह्मण गोत्र में और बभ्रु से कौशिक गोत्र को कहना हो तो यही प्रत्यय हो जाता है, ठीक है। तो ये बन गया था, चलिएगा। तो ये आपका हो गया सर्वत्र लोहितादि कतंतेभ्यः। आगे का सूत्र है हमारा कौरव्या, कौरव्या मांडूकाभ्याम।
समा पदच्छेद। कौरव्य मांडूकाभ्याम पंचमी व्यक्ति द्विवचनांतम च अव्यपदम। समासः। कौरव्यश्च मांडूकश्च कौरव्य मांडूकौ ताभ्याम कौरव्य मांडूकाभ्याम इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति। फस्तद्धिताः अतः अनुपसर्जनात् स्त्रियां प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च। इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थ। कौरव्य मांडूक इत्येताभ्याम अनुपसर्जनाभ्याम प्रातिपदिकाभ्याम स्त्रियां स्फ प्रत्ययो फ प्रत्ययो भवति, स च तद्धित संज्ञको भवति। ठीक है। कौरव्य और मांडूक ध्यान रखिएगा, इन अनुपसर्ग प्रधान प्रातिपदिकों से स्त्रीलिंग में स्फ प्रत्यय होता है और वह तद्धित संज्ञक हो जाता है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिएगा कौराव्या कौरव्यायणी, यहाँ पर गुरुजी ने लिखा दी दिखा दिया है, यहीं पर देख लेते हैं, सारा लिखा हुआ है। कुर्वादिभ्यो ण्यः चार एक एक सौ इक्यावन से कुरु शब्द से अपत्य अर्थ में ण्य प्रत्यय होता है। ण्य प्रत्यय हो गए, ण्य प्रत्यय होकर के तो कुरु शब्द है तो कऊ वृद्धि हो जाएगी और रू को और गुणा लग करके, और गुणा जो अभी लगाया था, और वांतो प्रत्यय लग करके कौरव्य ऐसा बना। क्या बना? कौरव्य बना लीजिए, सरल है, कुछ नहीं है। अब यहाँ पर कौरव्य है, अब कौरव्य स्त्री कहना अपत्य को, कुरु की गोत्रापत्य स्त्री, तो यहाँ पर टाप प्रत्यय प्राप्त था, आजाद जो अकारांत है तो आजाद टाप से टाप प्रत्यय प्राप्त था। इसी प्रकार, क्योंकि ये यही प्रत्यांत नहीं है, ये अण्य प्रत्यांत ध्यान देंगे, तो क्या टाप प्राप्त था आजाद टाप से स्त्रीलिंग में। इसी प्रकार मंडूक शब्द से ढक्च मंडूकात से, ढक्च मंडूकात से क्या है, अण प्रत्यय होकर के मांडूक बना है। क्या है, मंडूक शब्द है, यहाँ अण प्रत्यय जाए वृद्धि हो जाएगी और यसे जैसे कार का लोप और अण का अ मिल जाएगा इसमें, तो मांडूक बन जाएगा। ठीक है, ये भी अपत्य अर्थ में ही है, स्त्री अपत्य कह रहे हैं यहाँ पर हम, तो ये मांडूक बन गया। इसमें क्या है, अण प्रत्यय है तो इसलिए स्त्री को कहेंगे टिड्ढाणी, अण अण प्रत्यांत है इसलिए टिड्ढाणी से गेप प्राप्त था। मांडूक में स्त्री को कहने के लिए गेप की प्राप्ति थी, कौरव्य में स्त्री अपत्य को कहने के लिए टाप की प्राप्ति है। सरल है, समझ में आ गया, कोई परेशानी नहीं है।
अब इसने क्या, इन्होंने क्या कर दिया कि इन शब्दों से सभी आचार्यों के मत में क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग में अश्व प्रत्यय हो गया। ना टाप होगा, ना गीप होगा। क्या होगा? अश्व प्रत्यय हो गया इस प्रदान कर दिया। ये सिद्धि पूर्वती है, कुछ भी नहीं है, इस पर हो गया, आयन हो जाएगा और लोप आदि हो जाएगा और फिर शीत गौरा दिव्य से गीश ज़रूर होगा, ये ध्यान रखेंगे, शीत है इसलिए, ठीक है? तो कौराव्या, कौरव्यायणी अणत्व करके मांडू कायनी इसमें अणत्व नहीं होगा, क्योंकि निमित्त ही नहीं है। ये उदाहरण बन जाएँगे। चलिएगा, ये हो गया। वयसी प्रथमे बीस, वयसी सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम, प्रथमे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम। अनुवृत्ति गीप अतः अनुपसर्जनात् स्त्रियाम प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थ प्रथमे वयसि वर्तमानेभ्योऽनुपसर्जनेभ्यो दन्तेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः स्त्रियां गीप प्रत्ययो भवति। कहते हैं प्रथम वयस माने प्रथम अवस्था, माने प्रथम अवस्था को कहना हो, स्त्री स्त्री की प्रथम अवस्था को कहना हो तो उप मैं प्रधान प्रातिपदिक अदंत माने ह्रस्वकारांत प्रातिपदिक से स्त्रीलिंग में क्या हो जाता है, गी प्रत्यय हो जाता है। उदाहरण हमने देख लिया था, कुमारी, किशोरी, वरकरी, ठीक है, बरकरी माने तरुण वकरी, और किशोरी कुमारी का अर्थ हो सोलह वर्ष तक की लड़की है। कुमारी माने लगभग छह सात वर्ष के बाद में सोलह वर्ष तक की जो आयु होती है वो कुमारी, कुमार अवस्था होती है, कुमारी उसको बोले लड़की को, उसको कहने के लिए घी पो, घी, घी पो रहा है। सिद्धियों में कुछ नहीं है, कुमार और घी पा गया और ये यस्यति जैसे आकार का लोप होगा, मिल गया, हलगादी लोप होगा, सुख आ गया। तो कुमारी ऐसी किशोर से किशोरी, बरकर से बरकरी, बरकर का बरकरी का तरुण बकरी, तरुण माने ये सोलह साल की बकरी नहीं लेनी, बकरी की आयु तो कम होती है, ठीक है। तरुण बकरी माने ऐसी बकरी जो अभी गर्भिणी नहीं हुई है, जिसने बच्चा पैदा नहीं किया है, उससे पहले पहले की और लगभग चार पाँच महीने के बाद की, ठीक है, क्योंकि एक साल में बकरी पूरी हो जाती है, है? चलिएगा, तो ये करना है। इसी प्रकार से और भी कितने भी शब्द हैं उन सबसे यदि वय आ, प्रथम वय को कहना होगा कुमारावस्था को, तो गी प्रत्यय हो जाता है, ह्रस्वकारांत शब्द होना चाहिए।
द्विगोह द्विगोह पंचमी व्यक्ति एक वचनांतम अनुवृत्ति गीप अतः स्त्रियाम प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ द्विगु संज्ञकाद अनुपसर्जनाद अदंतात् प्रातिपदिकात् स्त्रियाम गीप प्रत्ययो भवति। ध्यान देंगे, क्या कह रहे हैं? द्विगु संज्ञक, द्विगु संज्ञा संख्या पूर्वो द्विगु, दूसरे अध्याय के द्वितीय प्रथम पाद में पढ़ा था। संख्या पूर्वो द्विगु समास, माने एक समास की क्या करें, द्विगु संज्ञा की थी। तो द्विगु संज्ञक समास से और वो अनुपसर्जन होना चाहिए प्रधान अर्थ का, वाचक होना चाहिए। और ह्रस्वकारांत ऐसा प्रा-, ऐसे प्रातिपदिक से स्त्रीलिंग में गे प्रत्यय हो जाता है जी। उदाहरण यहाँ पर जो दिए हैं इनकी सिद्धि हमने पहले ही कर ली है। पंचपूली दशपूली, ठीक है, पंचपूली दशपूली संख्या पूर्वो द्विगुः, यहाँ पर सिद्धि की थी। यहाँ पर देखेंगे सिद्धि, अब सिद्धि नहीं कराऊंगा इसकी बार बार। संज्ञा होती है सिद्धि दो एक पचास में की थी इसकी वास्तव में नहीं, संख्या पूर्वो द्विगुः। हम्म, पचास में सिद्धि की थी हमने इसकी तद्धितार्थोत्तर पद समाहारे च, ठीक है। पंचपूली पांच पूलियों का समूह, पांच पूलियों का समूह, दशपूली दस पूलियों का समूह, ऐसे अष्टाध्यायी आठ अध्यायों की समाहार समूह, ठीक है। तो यहां पर आप देखेंगे, ठीक है, यहां पर आपको ये लगाना, यहां देख लीजिएगा। और यहां पर एक वार्तिक लगाता अकारांतोत्तर पद पदो द्विगुः स्त्रियां भाष्यते, माने ह्रस्व अकारांत उत्तर पद होता है जिसमें ऐसे द्विगु स्त्रीलिंग में कहा जाता है, माने उसको स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग शब्द बन जाता है। तो इसलिए यहाँ पर क्या है, पंचपूल शब्द बना था तो ह्रस्वकारांत है और इसलिए द्विगु है, तो ये स्त्रीलिंग में आ गया था। तो स्त्रीलिंग होने से क्या है, उस वार्तिक से फिर स्त्रीलिंग हो गया, तो स्त्रीलिंग में क्या है, फिर द्विगु से गी प्रत्यय हो जाता है, ठीक है। सिद्धियां वहीं पर देख लीजिएगा।
तो पंचपूली दशपूली बस इतना ही है। द्विगु संज्ञा पूर्व द्विगु से पंचपूल की दशपूल की द्विगु संज्ञा हो जाती है और फिर अकारांतोत्तर पदो द्विगु स्त्रियाम भाष्यते, उस वार्तिक से स्त्रीलिंग बन जाता है, स्त्रीलिंग जैसे ही बनता है फिर ये द्विगु से क्या हो जाता है, गीप प्रत्यय, गीप हो गया, पंचपूल गीप और यस्यति च पंचपूली स्वादि उत्पत्ति हलगाभ्यो दीर्घ सूत्र से प्रक्तम हल से लोप हो गया। ये हो गया आपका। चलिएगा अब चलते हैं आगे। सूत्र संख्या 22, अपरिमाण विस्ताचित कम्बलेभ्यो न तद्धित लुकि। पदच्छेद अपरिमाण विस्ताचित कम्बलेभ्यः पंचमी व्यक्ति बहुवचनांतम न अव्ययपदम तद्धित लुकि सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम समासः। न परिमाणम अपरिमाणम नहीं तत्पुरुषः, माने परिमाण नहीं है वो अपरिमाण हो गया। अपरिमाणम च विस्तश्च आचितश्च कम्बल्यं च अपरिमाण विस्ताचित कम्बल्यानि तेभ्यः अपरिमाण विस्ताचित कम्बल्ये कंब कम्बल्येभ्यः, ठीक है, इतरेतर योग द्वंद्व, ये द्वंद्व हो गया आपका। तद्धितस्य लुक तद्धित लुक तस्मिन तद्धित लुकी, तद्धित प्रत्यय आपको बता ही दिया है। तद्धित प्रत्यय तद्धिता से लेकर के आगे तद्धित प्रत्यय का लुक, लुक होता है, तद्धित लुक वो हो गया तस्मिन तद्धित लुकी, ये षष्ठी तत्पुरुष समासः, ठीक है। अब आ जाइएगा, अनुवृत्ति इसमें आ रही है द्विगोह गीप अतः अनुपसर्जनात् स्त्रियां प्रातिपदिकात् प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है, ठीक है। अर्थः अकारांतात् अपरिमाणांतात् द्विगोः विस्ताचितकम्बल्यांताच्च द्विगु संज्ञकात् प्रातिपदिकात् तद्धित लुकि सति स्त्रियां गी प्रत्ययो न भवति, ठीक है। कह रहे हैं ह्रस्व अकारांत और क्या अपरिमाणांतात् द्विगोः, माने परिमाण को नहीं कह रहा हो ऐसा द्विगु संज्ञक प्रातिपदिक, ठीक है।
और कहते हैं विस्ताचित कंबल्यांताच, और विस्ता और आचित, ठीक है, क्या है? विस्ता और आचित, ये परिमाणवाची शब्द है वास्तव में। विस्ता एक बिलांत को कहते हैं, इतने को विस्त बोलते हैं, ये परिमाण हो गया, परिमाणवाची शब्द है विस्त। और ऐसे आचित कहते हैं ये भी अंत में हो जिनके, तो ऐसे द्विगु संजक प्राप्त, ये भी द्विगु संजक होने चाहिए। तो तद्धित लुकी सती, परंतु कहते हैं तद्धित का लुक हुआ हो, मतलब तद्धित प्रत्यय आया हो और उस तद्धित का लुक हो गया हो, तो स्त्रीलिंग में गी प्रत्यय नहीं होता है। स्त्रीलिंग में गीप प्रत्यय नहीं होगा तद्धित लुक होने पर। अब आ जाइएगा पूर्व सूत्र से, द्विगोह सूत्र से क्या था, कोई भी द्विगु संज्ञक हो, हकारांत, कोई भी द्विगु संज्ञक हो ह्रस्वकारांत, उससे गी प्रत्यय की प्राप्ति हो रही थी। इसने कहा भाई एक तो ऐसा द्विगु को छोड़ देना है जिसके अंत में परिमाणवाची शब्द हो, उससे नहीं करना, हाँ मैं अपरिमाणवाची शब्द हो, क्या माने परिमाण को कहने वाला शब्द नहीं होना चाहिए, वही कहना अपरिमाणांताद्यो, माने परिमाण परिमाण को कहने वाला शब्द नहीं हो, ऐसे दुगु से, ऐसे दुगु से गी प्रत्यय माने तद्य और उससे तद्धित आ, तद्धित का लुक भी नहीं हुआ हो, ऐसे दुगु दुगु से गी प्रत्यय नहीं होता स्त्रीलिंग में। और कहते हैं बिस्त और आचित और कंबल्य, ये शब्द हैं, ये परिमाणवाची हैं, तो कहते हैं ये परिमाणवाची अंत में हो तो भी गी प्रत्यय नहीं होगा, ठीक है। इसके अलावा और अन्य परिमाणवाची शब्द हैं, उनके अंत में रहते हुए द्विगु संज्ञक से तो गी प्रत्यय हो जाएगा पूर्व वाले सूत्र से, इनसे निषेध कर दिया। ये थोड़ा आपको सूक्ष्म बुद्धि लगानी पड़ेगी समझने के लिए, कुछ वैसे सरल है बिल्कुल, कोई परेशानी नहीं है।
कहते हैं विस्तादय परिमाणवाचिनः सब शब्दास्तदर्थम अत्र ग्रहणम। तो विस्ता, आचित और कंबल ये शब्द कैसे परिमाणवाची हैं, इसलिए उनका भी ग्रहण यहाँ पर हो जाए इस निषेध में, इसलिए उनको पढ़ा गया अलग से, क्योंकि यहाँ तो अपरिमाणवाची लिए हैं और ये है परिमाणवाची। तो इनसे तो गीप प्राप्त हो रहा था तो कहा इनसे भी गीप नहीं होगा, ये बेशक परिमाणवाची है। विस्ता, आचित और कंबल इनसे अतिरिक्त जो परिमाणवाची शब्द हैं, परिमाणवाची शब्द हैं या अन्य शब्द हैं परिमाण से भिन्न, हाँ परिमाण से भिन्न का तो निषेध ही कर दिया, परिमाणवाची उनसे तो गीप प्रत्यय हो जाएगा। उदाहरण लीजिएगा, उदाहरण यहाँ पर दे रहे हैं गुरुजी, अपरिमाणांतात, अपरिमाणांत से कहते हैं पंचाश्वा, दशाश्वा, द्विवर्षा, त्रिवर्षा, द्विशता, त्रिशता। इसमें क्या है, ये अश्व, वर्षा, शता, ये क्या है, परिमाणवाची शब्द नहीं है, अपरिमाणवाची शब्द है। और संख्या पूर्व द्विगु से इसकी द्विगु संज्ञा है, ध्यान देंगे। और इनसे तद्धित आया है, तद्धित का लुक भी हुआ है, दिखा देंगे अभी सिद्धियों में। तो इनसे क्या प्राप्त था, ऊपर वाले सूत्र से द्विगोह से गीप प्राप्त था, तो उसका निषेध कर दिया। विस्तादिभ्या कह रहे हैं द्विविस्ता, त्रिविस्ता, द्व्याचिता, त्रियाचिता, द्विकम्बल्या, त्रिकम्बल्या। ठीक, चलिएगा, या हिंदी में गुरुजी ने लिख दिया है जो मैंने आपको समझा ही दिया। अपरिमाण तथा विस्ता, आचित और कंबल्य अंत वाले द्विगु संज्ञक प्रातिपदिकों से तद्धित के लुक हो जाने पर स्त्रीलिंग में गी प्रत्यय नहीं होता। विस्ता आदि परिमाणवाची शब्द हैं, अतः इनमें भी निषेध प्राप्त कराने के लिए इनका ग्रहण है। पूर्व सूत्र का ही यह अपवाद सूत्र है। क्या है? पूर्व सूत्र का ही यह अपवाद सूत्र है, द्विगोह का। ठीक है, चलिएगा यहां पर देख लीजिएगा, सिद्धि सरल है, कठिन भी नहीं है। पंचभिरश्वैः क्रीता पंचाश्वा, पांच अश्वों से खरीदी हुई कोई वस्तु है और वो वो स्त्री लिंग की है, इसलिए शब्द का प्रयोग हो रहा है, वो स्त्रीलिंग शब्द का प्रयोग हो रहा है।
तो इसका ये तो होगी लौकिक व्युत्पत्ति, अलौकिक व्युत्पत्ति करेंगे, विग्रह अलौकिक विग्रह करेंगे, पंचन भिस अश्व भिस। तद्धितार्थोत्तर पद समाहारी च, ये हमने पढ़ी लिया है, है? तद्धितार्थों समास, तद्धित के अर्थ में क्या हुआ, यहाँ पर समास हो गया, तद्धित आगे आगे आएगा। सुपो धातु प्रातिपदिक से लुक हो गया इनका। पंचन अश्व नलोप प्रातिपदिकांत से नकार का लोप हो गया। कृतद्धित समासाश्च, ये पहले यहाँ पर भी लग जाएगा, कृतद्धित समासाश्च लगेगा तभी तो यहाँ पर सुपो धातु प्रातिपदिक लोग लगेगा, ठीक है, पर वो लगाया नहीं है, अब हर बार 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 नहीं दिखाएँगे। ये हो गया। अब यहाँ कृतद्धित समास प्रातिपदिक बन गया, पंचा अश्व और आकाशवर्ण दीर्घ होकर के पंचाश्व बन गया, ठीक है। अब एक सूत्र है तेन क्रीतम, क्या बोलो, तेन क्रीतम, पांच एक छत्तीस प्रत्यय परश्च। तेन क्रीतम क्या करता है, क्रीतम माने खरीदा गया, इस अर्थ में तृतीया समर्थ प्रातिपदिक से ठक प्रत्यय होता है, ठक प्रत्यय होता है, तो पंचाश्व ठक हो गया प्रत्यय परश्च। और संख्या पूर्वो द्विगुः, ध्यान रखेंगे संख्या पूर्व में है, इसलिए आ, ये तद्धितार्थ में संख्या पूर्व में होगी तो उसकी द्विगु संज्ञा होगी, इसकी द्विगु संज्ञा है पंचाश्व की। अब द्विगु संज्ञा होने से क्या है, ये जो ठक आया तत्तेन कृतम से, तो अध्यर्ध पूर्व द्विगोर लुक संज्ञा लुक संज्ञायाम पांच एक अट्ठाईस, ये ये कहता है कि कि क्रीत क्रीत आदि अर्थों में विहित जो प्रत्यय हैं, यदि अधिपूर्व में, अर्धपूर्व में अथवा द्विगु संज्ञक पूर्व में है, मान द्विगु से आए हुए हैं, तो द्विगु से आए हैं तो उनसे उत्पन्न प्रत्यय का लुक हो जाता है संज्ञा भिन्न में, संज्ञा नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ संज्ञा तो नहीं है, तो ये ये कृत अर्थ में ठक प्रत्यय है, इसका लुक हो गया इस सूत्र से, ठीक है। अब इन दोनों का अर्थ देख लीजिएगा एक बार। तेन क्रीतम आपके पांचवें अध्याय के प्रथम पाद का छत्तीसवां सूत्र है। तृतीया समर्थात प्रातिपदिकात क्रीतम इत्येतस्मिन् अर्थे यथा विहितं ठञादयः प्रत्ययाः भवन्ति। तृतीया समस्त तृतीया समर्थ प्रातिपदिक से जो क्रीतम माने खरीदा गया इस अर्थ में, वहां पर उस प्रकरण में कई प्रत्यय कहे, ठई ठक आदि, वो सारे प्रत्यय होते हैं, तो हमने ठक किया है, ठीक है। और फिर उससे पहले ये सूत्र है ये पाँचवें अध्याय में पूरा पूरा समझ में आएगा, अभी जितना समझ में आए उतना देख लीजिएगा। ये कहता है अध्यर्ध पूर्व दुगोलु संज्ञायाम अध्यर्ध पूर्वात् प्रातिपदिकात् द्विगु संज्ञकाचोत्तरस्यार्हीयस्य प्रत्ययस्य लुक् भवति। माने अध्यर्ध पूर्व अधि अध्यर्ध पूर्व में हो ऐसे प्रातिपदिक से और द्विगु संज्ञक प्रातिपदिक से आर ही अर्थ में जो उत्पन्न प्रत्यय है, माने आर ही का अर्थ है, वहाँ पर बहुत सारे अर्थ हैं उनमें, जो कृत अर्थ भी आर ही अर्थ है एक। तो उन अर्थों में उत्पन्न जो प्रत्यय उनका क्या हो जाता है, लुक हो जाता है, ठीक है। यदि संज्ञा नहीं होनी चाहिए, बस इतना ही है, ठीक है। अब देखिएगा, अब यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर इतना। तो अब हो गया लुक, प्रत्यय का लुक क्या होता है? प्रत्यय से लुक श्लू लुपा, अदर्शन होना ही लुक है। लुक हो गया तो पंचाश्व ऐसा बना। अब इस पंचाश्व प्रातिपदिक में तद्धित का लुक हुआ, ठीक है। द्विगु संजक भी है। तो स्त्रीत्व विवक्षित होने से, माने स्त्रीत्व खरीदी हुई कोई वस्तु है, वो स्त्रीत्व स्त्री विवक्षा वाली है। होने पर द्विगो हो, जो पहले हमने पढ़ा था अभी, द्विगो से घी प्राप्त था, उसका अपरिमाण विस्ताचित कम्बलेभ्यो न तद्धित लुकी से अपरिमाणवाची मान करके, अपरिमाणवाची शब्द है, ठीक है, ये अश्व। तो मान करके निषेध हो गया। तो आज़ाद तष्टाप, अब उसका गीत का निषेध हो गया तो क्या हो जाएगा? आज़ाद तष्टाप तो टाप हो जाएगा, अदंत है, ठीक है। गीप का निषेध किया, स्त्री प्रत्यय का निषेध नहीं किया, ये ध्यान रखेंगे, गीप का निषेध किया है, इसलिए अब अयात तष्टाप से टाप प्राप्त हो गया तो प्रत्यय परश्च से परे आ गया टाप, और ये इत संज्ञा सु आ गया, हल ज्ञान दीर्घ सुप्रतम हल अका सवर्ण दीर्घ, तो क्या बन गया? पंचाश्वा। इसी प्रकार क्या है? इसी प्रकार दशाश्वा, बिल्कुल पंच की जगह दश ले आइए, दशन, तो दशाश्वा बन जाएगा, दश अश्वों से खरीदी हुई कोई वस्तु, ठीक है। चलिएगा, ऐसे ही आगे उदाहरण है इसका, द्विवर्षा, इसका विग्रह यहाँ पर दिखाया गुरुजी ने, द्वे वर्षे भूते, माने दो वर्ष हो गए हैं जिसको, उसको कहने के लिए, तो द्वे वर्षे भूते ऐसा विग्रह करके द्विवर्षा बना, जो दो वर्ष की है, कोई स्त्री हो सकती है, कोई और भी हो सकती है, बालिका बालिकी जो भी है। त्रिवर्षा मैं जो तीन वर्ष की हो गई है तो इसमें हो जाएगा त्रीणि वर्षाणि भूतानि अस्याह त्रिवर्षा। तो द्वि, अब यहाँ पर विग्रह दिखाया, द्वि औ वर्ष औ इस अवस्था में क्या हो जाए, तमधीष्टो भृतो भूतो भावी। ये पांच एक उन्यासीवा सूत्र है। इसमें एक भूत अर्थ है, भूत मन हो चुका है, इस अर्थ में प्रथमा समर्थ से क्या होता है, ठई प्रत्यय होता है, तमधीष्टो भृतो भूतो भावी, ठीक है। तो ठई प्रत्यय हो गया। अब उस ठई प्रत्यय का वहीं पर आगे एक सूत्र है, चित्तवती नित्यम। चित्तवती माने चेतन को कहा जा रहा हो, माने किसी प्राणी को कहा जा रहा हो, तो तमधीष्टो भृतो भूतो भावी, इस अर्थ में उत्पन्न जो ठई प्रत्यय उसका लुक हो गया, ठीक है, लुक हो गया। अब पूर्वत स्त्रीत्व विवक्षा में गी प्राप्त था द्विगु से, संख्या पूर्व द्विगु से द्विगु संज्ञा है इसकी द्विवर्ष की, ये लुक आदि पूर्वत हो जाएगा सब कुछ, उसका अपरिमाणवाची प्रातिपदिक मान करके निषेध हो गया। इस सूत्र से अपरिमाण अपरिमाण विस्तारित कम्बलेभ्यो न तद्धित लुकी। फिर उसका फिर टाप अजात से टाप होकर के द्विवर्षा त्रिवर्षा ये बन गया, ठीक है, सरल है। अब ये दो सूत्र देख लीजिएगा, चित्तवती नित्यम और तमधीष्टो भृतो भूतो भावी, ठीक है। बाकी अपनी पुस्तक में देखिएगा एक बार अच्छी प्रकार से। पांच एक उन्यासी। द्वितीय समर्थात कालवाचना प्रातिपदिकात अधीष्ट भृत भूत भावी इत्येतेषु अर्थेषु यथा विहितं ठञ् प्रत्ययो भवति। हाँ, यहाँ पर ये द्वितीय प्रातिपदिक से होता है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, आ, मेरा भी ध्यान नहीं गया। यहाँ पर जो ये विग्रह दिखाया है यहाँ पर, ये यहाँ पर आउट आएगा, द्वितीय समर्थ से होता है, ठीक है, माने द्वितीय प्रथमा में तो नहीं है, द्वितीय में आएगा। द्वि आउट वर्ष आउट, द्वितीय द्विवचन का आउट होता है, और त्रि शस और वर्ष शस ऐसा आएगा, द्वितीय व्यक्ति का बहुवचन प्रत्यय आएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। तो, तो कहते हैं इनमें द्वितीय समर्थात कालवाचना प्रातिपदिकात अधीष्ट भृत भूत भावी इत्येतेषु अर्थेषु यथाविहितं ठञ् प्रत्यय भवति। माने जो भी अर्थ हैं उन अर्थों में यथाविहित जो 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 विहित किया गया है तो यथा ठई प्रत्यय होता है, मान लीजिएगा आप, ठीक है।
तो यहाँ पर हमने भूत अर्थ लिया है, ठीक है। जैसे मासम भूतो मासिक, ठीक है, मासम भूतो मासिक, मासम भावी मासिका उत्सव, ये आगे उदाहरण है। हमारा तो वो था द्विवर्षा और त्रिवर्षा, तीन वर्ष बीत गए हैं जिसको और दो वर्ष बीत गए हैं जिसको, ठीक है, दो वर्ष को प्राप्त हो गई है, तीन वर्ष को प्राप्त हो गई है, इस प्रकार से अर्थ है। और इसी के वहीं आगे ये सूत्र आता है चित्तवती नित्यम। ये कहता है अर्थ द्वितीय समर्थात वर्ष शब्दांतात द्विगु संज्ञकात प्रातिपदिकात चित्तवती प्रत्ययार्थे विधेये धिष्टादिष्वर्थेषुत्पन्नस्य प्रत्ययस्य नित्यम लुक भवति। मान द्वितीय समर्थ वर्ष शब्द अंत में होना चाहिए सभी को नहीं, वर्ष शब्द और द्विगु संज्ञक है वो वर्ष शब्द अंत में भी द्विवर्षा त्रिवर्षा में। ऐसे चित्तवती प्रत्ययार्थ मान चेतनवान कर्ता को चेतनवान अर्थ हो, चेतनवान को कहने के अर्थ में आया वो प्रत्यय, तो अधिष्ठादि अर्थों में उत्पन्न जो प्रत्यय उसका नित्य ही लुक हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, इसका लुक हो गया है, ठीक है। बाकी यहाँ सब कुछ ठीक लिखा हुआ है, बस यहाँ एक बार थोड़ा सा परिवर्तन कर लीजिएगा, जो बता दिया आउट, और ऐसे ही इसका करेंगे तीन का तो त्रिशस वर्ष शस ऐसा आ जाएगा और फिर टाप आदि हो जाएगा, तो ये बन गया द्विवर्षा त्रिवर्षा बन गया। अब आगे का उदाहरण है द्विशता त्रिशता, इसको समाप्ति करते हैं आज। द्वाभ्याम शताभ्याम क्रीता द्विशता, दो सौ रूप से खरीदी हुई कोई वस्तु, तो द्विभ्याम शतभ्याम पंचाश्वा के समान समासादि सब कुछ हो जाएँगे, तद्धितार्थोपद समारेच से समास हो गया, ठीक है। सुप्रातिपदिक लुक आदि होकर के क्या बना, आ, इसका नहीं, इसका इसका लुक हो जाएगा, तो द्विशत ऐसा बन गया। अब यहाँ पर समास है तद्धित समास प्रातिपदिक संज्ञा है ही, संख्या या अतिशदंता या कन, एक कन प्रत्यय होता है। आइएगा इसका अर्थ देख लीजिएगा एक बार। ये।
ये पांच एक बाईसवां सूत्र है। अत्यंताया अशन आशदंतायाश्च संख्यायाः कन प्रत्ययो भवत्यार्हीयेष्वर्थेषु। ये कहते हैं अति अंत में, अति अंत में हो और माने माने अति नहीं, माने ती अंत वाला नहीं होना चाहिए और शत अंत वाला नहीं होना चाहिए। शत ध्यान रखेंगे। ये कहते हैं कि ये ती, ती और शत, जैसे संख्यावाची माने जैसे विंशति, विंशति, एकोन विंशति, षड्विंशति, है नवविंशति, तो ती अंत में नहीं होना चाहिए ऐसा। और शत, त्रिंशत, चत्वारिंशत, है एक त्रिंशत, द्वात्रिंशत, तो शत अंत वाला नहीं होना चाहिए। इससे भिन्न, इससे भिन्न संख्या वाची से संख्या पूर्व में है, ठीक है, तो ऐसे शब्द से कहते हैं, आ, मतलब संख्या पूर्व में ऐसे संख्यावाची से क्रिया जो आर ही अर्थ हैं, कृत आदि अर्थ हैं, उनमें क्या हो जाता है, कन प्रत्यय होता है। अब देखिएगा, यहां देख लीजिएगा, ये शत है, एक ये शत अकारांत है, ये सौ को कहने वाला है, ध्यान रखेंगे। एक शत ऐसा होता है जैसे त्रिंशत, ये शत का निषेध किया है, ऐसा शत अकारांत का निषेध किया है, अकारांत तो आ जाएगा, ध्यान रखेंगे। तो ये ये हो गया, तो ये संख्यावाची है, तो संख्या इससे कन प्रत्यय हो गया कृतम अर्थ में, ठीक है, तेन कृतम भी लग जाएगा इसमें। और फिर द्विशत और कन, अब इसका क्या है, अध्यर्थ पूर्व दुगोर लुक संज्ञायाम, ये पूर्व जैसे हमने लुक किया है, ये भी क्या दुगु संज्ञा का संख्या पूर्व दुगु से इसकी दुगु संज्ञा है, तो दुगु पूर्व में है, दुगु संज्ञक से उत्तर क्या होता है, आर ही अर्थ में उत्पन्न जो प्रत्यय होता है उसका लुक हो जाता है, तो कन का लुक हो गया, क्या हुआ, कन का लुक हो गया। तो अब द्विशत, अब पूर्वत द्विगो हो, द्विगो जो सूत्र था अभी पहले पढ़ा है, दुगो से क्या हुआ, स्त्रीलिंग में घी प्राप्त हुआ, उसका अपरिमाण चित व्यस्ताचित कम्बल्यभ्यो से निषेध हो गया, फिर अजात टाप से टाप हो गया, सब कुछ पूर्वत होकर के द्विशता और त्रि लगा देंगे यहाँ पर, त्रिशता बन जाएगा, तीन सौ से खरीदी हुई कोई वस्तु, ठीक है। चलिएगा, एक सिद्धि और बची है उसको भी कर लेते हैं, दो विस्तादि की।
यहाँ पर। इसी प्रकार द्वौ विस्तौ पचति, द्विविस्ता। दो, ये ये वास्तव में परिमाणवाची है। ये परिमाण को कहने वाला है, दो विस्ता परिमाण को पचाने पर जो पकाता है उसको कहने के लिए। तो यहाँ पर ये, यहाँ ये संभवत्या इत्यादि से ठई प्रत्यय हुआ है। इसका पहले एक बार अर्थ देख लेते हैं, फिर यहाँ पर देखेंगे। देखिए, वहाँ पर भी गलत लिखा हुआ है, इसलिए मैं आपको पहले अर्थ ही दिखा देता हूँ, फिर सही हो जाएगा। ये अर्थ है, ये द्वितीय समर्थात प्रातिपदिकात संभवति, अवहरति, पचति इत्येतेष्वर्थेषु यथावेतम प्रत्ययो भवति। द्वितीय समर्थ प्रातिपदिक से संभवति, अवहरति, पचति इन अर्थ इत्यादि अर्थों में यथाविहित मान जो जिस प्रातिपदिक से जो प्रत्यय का है वो हो जाता है। ठीक है, अब क्या है यहाँ पर देखना है हमको। यहाँ पर भी सिद्धि में ये गलत दिखा दिया है, यहाँ पर द्वितीय समर्थ से ये भी होगा, तो यहाँ पर द्वि आउट आएगा, द्वि आउट विस्त आउट, तभी द्वितीय समर्थ बनेगा। ये द्वितीय समर्थ से प्रत्यय करना है। तो इस अवस्था में संभवत्य भारती से क्या हुआ, ठई प्रत्यय हो गया यथावेत। ठीक है, ये परिमाणवाची है इसलिए ठई प्रत्यय होता है इनसे। तो ठई उसका पूर्वत माने अध्यर्थ पूर्व गोलुक संज्ञायाम, ये भी द्विगु संज्ञक है। ठीक है, द्विगु संज्ञक से उत्तर आर ही अर्थ में उत्पन्न जो प्रत्यय ये आर ही ही अर्थ में आया है, ये आर ही अर्थ है, तो इससे लुक हो गया, ठक का ठई का लुक हो गया, फिर ठई का लुक हो गया द्विविस्त, और ऐसे ही ये बन गया आपका त्रिविस्त, और फिर द्विगो से घी प्राप्त हुआ, उसका अपरिमाण विस्तार कम्बल से लुक हो गया, अब निषेध हो गया, अजात टाप से टाप आ गया, स्वादि उत्पत्ति करके क्या बन गया, द्विविस्ता त्रिविस्ता बने। ऐसे यहाँ पर करेंगे आप त्रिशस विस्त शस, ऐसा करना पड़ेगा। द्वौ आचितौ पचति द्व्याचिता, दो मन पचास मन पकाती है, पकाने वाली स्त्री है, पकाती है। मैं भी द्विगोष्ठंश से पक्ष में ठई हुआ, जिसका पूर्वत ही लुक होकर के शेष सब कार्य पूर्वत कार्य भी पूर्वत होकर द्व्याचिता त्रियाचिता बने। इसको भी आपको दिखा देते हैं चलते चलते, ऐसे तो अपने आप कर सकते हैं आप आराम से।
यहाँ पर द्वौ आचित, ये भी परिमाणवाची शब्द है, ठीक है। कितना? ये पच्चीस मन का, वो पच्चीस मन का एक आचित होता है इनके हिसाब से। तो यहाँ पर क्या है? द्वि आउट आचित आउट, ये समर्थ से लेना है ये भी। तो यहाँ पर ऐसा करके और सारी प्रक्रिया, यहाँ द्विगोष्ठंश से क्या हो जाएगा? पक्ष में ठई होगा। ये यहाँ पर ये नीचे सूत्र में दिखा देता हूं आपको, ये है द्विगोष्ठंश पच तिरपन। द्विगु संज्ञकेभ्यो द्वितीय समर्थेभ्य आढकाचिता चितपात्रांतेभ्यः प्रातिपदिकेभ्यः संभवत्यादिष्वर्थेषु ष्ठन प्रत्ययो भवति खश्च विकल्पेन। माने ष्ठन प्रत्यय होता है और ख प्रत्यय विकल्प से होता है, तो हमें यहाँ पर ष्ठन प्रत्यय ले लेना है, ठीक है। तो ष्ठन प्रत्यय ले लेना है और पूर्ववत सब कुछ उसका भी लुक आदि हो जाएगा अध्यर्थ पूर्व संज्ञायाम से, और फिर घी प्राप्त होगा, उसका निषेध हो जाएगा प्रकृत सूत्र से, और फिर टाप हो जाएगा। बस द्वि यहाँ पर संधि हो जाएगी द्वि और आचित एको अणची लग करके द्वि दिव्याचिता, ऐसे त्रियाचिता, ठीक। चलिएगा आगे है आपका द्वाभ्याम कंबल्याभ्याम कंबल्याभ्याम क्रीता द्विकंबल्या। मैं पंचाश्वा के समान ही तेन क्रीतम से ठक आकर के और अध्यर्ध पूर्व दुगोलु संज्ञायाम आदि सब कुछ लग करके पंचाश्वा दशाश्वा के समान ही इसको बना लीजिएगा, ठीक है। द्वि आउट कंबल्य आउट, द्वितीय समर्थ से होगा, ये ध्यान रखेंगे। हाँ, ये तृतीय समर्थ से होगा, तृतीय से होगा। द्वाभ्याम तो द्विभ्याम कंबल्य भ्याम ऐसे आएगा। ये तृतीय समर्थ का ना तेन कृतम, तो तृतीया तो आकर के ठई प्रत्यय ठक प्रत्यय होकर के उसका लुक आदि होकर के बन जाएगा द्विकंबल्या त्रिकंबल्या। चलिएगा, ये सूत्र तो बड़ा था पर आप इसको समझ लीजिएगा, ठीक है। ये हो गया। चलिएगा अब चलते हैं आगे की कक्षा में पढ़ेंगे। आगे का सूत्र है हमारा तेईसवां कांडांतात क्षेत्रे। चलिए, सर्वेभ्यो नमः।